राईपुर में मुखमंतरी भुपेश बगेल के करीबी लोगों के यहां आयकर विभाग के छापे के बाद सियासत गर्मा गई है और कॉंगरेस ने इसे बदले की राजनीती बताते हुए किन सरकार किलाब प्रदाशन किया मुखमंत्री भूपेश बगेऍ खरीबियों के यहाँ पिछले तीन दिन से आयकर चापे की कारवा ही चल रही है इन चापों ने सुबे की सियासक में हंगामा खड़ा कर दिया है इन चापों की बीच क्याबिनेट की बैठा के सगेत कर मुख्यबंतरी बुपेश भगेल अचानक दिल्ली चले गए रायपूर में आयकर के लगाता चापे का कॉंग्रेस में विरोज शुरू कर दिया है गांधी मैदान में बड़ी संख्या में कॉंग्रेसी पहुचे और मोदी सरकार के खिलाफ प्रदेशन किया इधर आयकर के इस्थानिये कार्याले रायपूर में सुरक्षा की दृष्टी से पुलिस बल तैनात कर दिया गया है आयकर चापे के खिलाफ कॉंग्रेस पार्टी के महापूर विधायक जिला पंचायत के अध्यक्ष धरने में मौजूद रहे कॉंग्रेस के प्रदेश महामंत्री गिरीश दिवंगन का कहना है कि मोडी सरकार विधान सभान नगरिय निकाय पंचायती राजचनाव हार की पॉखलाहट की वज़े से आयकर को थक्तीजगण में भेजकर कॉंग्रेसी को दराने और पतनाम करने की कार कर रही है प्रदेश कांग्रेस कमिटी ने फैसला किया है कि जो कल हम लोगों ने सरकार के ओर से महामं राजपाल के पास जाके बात रखी कि अभी तक के कल 36 गंटा था लेकिन जो आईटी ने चापा डाला उसकी जानकारी भी नहीं दी गई प्रदेश भर में जगदलपूर से लेके रायगर तक सभी सहरों में एक दहसत का वातावरन बना के रखे हैं तो यह 36 गर सांतिप्री प्रदेश है और इसमें इस प्रकार से आतंक भय का कोई जगा नहीं है और उस प्रकार से महाल को बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है अंग्रिस कमिटी के द्वारा इसका आईटी कारेले के सामने प्रोदस्टन करने का फैसला लिया है इससे पहले मुखमंत्री बुपेश बगेल और उनके मंत्री मंडल के सदस्यों ने राजपाल से मिलकर उन्हें ग्यापन सौपा रायपुल में आयकर अपसरों को गंतवे तक ले जाने वाले की राय की वहनों पर चालानी करवाई करने को लेकर आरोप प्रत्यारोप का दोर चला है इस बीच आयकर अपसरों की जाँच तीसरे दिन भी जारी रही मुख्यमंत्री भूपेश बगहिल चातीसगर में आयकर के चापों से खिन नजर आय और इसका विरोध किया बगहिल ने इस मसले पर अपने मंदल के साथ मंत्रना कर राजपाल अनुसुयाय उईके को ग्यापन भी सौपा कॉंग्रेस के प्रदेश महाम मंत्री शैलेश नितें त्रिवेदी ने बयान जारी करके कहा कि मोधी सरकार द्वारा चातीसगर की कॉंग्रेस सरकार को अइस्थिर करने के लिए दुएशपून, डर, भै, आतग और देहशत फैलाने की कारवाई की जा रही है इसका कॉंग्रेस विरोध करती है, कॉंग्रेस ने ताओं और मंत्रियों ने इसे जबरदस्ती की कारवाई कहा है इधर भाजपा प्रवक्ता सतिरान नंद उपासने ने प्रदेश सरकार द्वारा केंदर पर लगाए बदने की कारवाई के आरोप पर आपती की है उपासने ने कहा कि कॉंग्रेस के अध्यक्ष इस चापे का स्वागत करते हुए कधित मलाईदार पोस्ट पर रहे अफसरों पर कारवाई पर खुशी जता रहे हैं आज ऐसा क्या हुआ कि सारी खुशी काफूर हो गई और पूरी सरकार को राजभवन जारा पड़ा मुख्यमंत्री का डर आधार हीन है कहीं कभी भी भाजपा सरकार कॉंग्रेस की तरहां प्रतिरोध की कारवाई नहीं करती 36 गर में केंद्री आयकर की टीम ने शुकरवार को मुख्यमंत्री सचिवाले की ओप सच्चेव सौम्या चौरसिया के घर पर चापा मारा सौम्या के दुर्ग इस्थेत घर पर आयकर की टीम सुभा ही धमक गई थी आयकर की टीम ने ठेकेदार पपू बंचल के ठीकाने पर भी कारवाई किया आपकरी विभाग के OSD, AP तिरपाथी के ठीकाने पर चापे के दौरान मिली जानकारी के आधार पर सौम्या के घर पर टीम पहुची हाई प्रोफाइल कारवाई में आयकर की टीम तीसरे दिन भी सभी 19 ठीकानों पर जाच करती रही संगीत की स्वद लहरियों से, सांस्क्रित एक ताने बाने तक, चंबल के पीढ़ों से, नकसलवादियों के गर्टा, जोपड़ी से महलों तक, ठेलों से मेलों तक, पकडंडियों से सडकों तक, गाउं से शेहरों तक, व्यापार से उद्ध्योगों तक, राजडीती से आप क्या है?